नमस्ते बच्चे, कैसे हैं? मज़े में, आनंद में? बहुत दिनों के बाद आज फिर से मैं Rajnish jha sir आप सभी लोगों का Aarambh के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। बच्चे, बीच में कई सारी नोटिफिकेशन आई, कई सारी वैकेंसीज़ की बात हुई, तमाम मतलब अच्छी अच्छी बातें हुई होंगी। मैंने भी बताया आपको, अपने चैनल पर भी कई सारी चीज़ें बताया मैंने। और सबसे बड़ी बात है कि सीजीएल का नोटिफिकेशन मतलब आ गया कि हाँ भाई सीजीएल जो है वो इस तारीख से इस तारीख तक होगी, इतनी सारी सीटें होंगी, है ना। तो अच्छी खासी सीटें हैं वहाँ, सत्रह हज़ार प्लस सीटें हैं। आपने देखा भी होगा, एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैंने डाला था उसके बारे में। और एक दूसरी अच्छी बात है कि सीएचएसएल का एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया और बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। जो भी बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं उन्हें मेरे तरफ से, Aarambh टीम के तरफ से ऑल द बेस्ट। आप खूब जम के पढ़िए, मज़े से एग्ज़ाम दीजिए और आप लगातार कोशिश में रहेंगे तो अच्छा होगा, बेहतर होगा। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो कुछ UPSC सीएसई 2024 में पूछे गए क्वेश्चन हैं। मतलब मुझे जो क्वेश्चन लगा कि भाई ये SSC वाले बच्चों को देखना चाहिए, निश्चित रूप से देखना चाहिए, बस वैसे क्वेश्चन को मैंने उठाया है। जैसे यूपीएससी का जिस दिन एग्ज़ाम था मैंने उस दिन भी डिस्कशन एक ले रखा है, पूरे पूरे maths का डिस्कशन ले रखा है। लेकिन आज बस ऐसे क्वेश्चन का डिस्कशन कर रहे हैं जो SSC वाले बच्चों को देखना चाहिए। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं बिना समय बर-, वक्त बर्बाद किए हुए, है ना। चलिए, ये सेट ए का क्वेश्चन है, मतलब UPSC general studies paper two, ये सी सेट 2024 का जो पेपर है उसका क्वेश्चन नंबर सेम डिट्टो वही लिखा गया है, सेट बी रहा होगा ये। तो अगर आपको कोई दुख हो, कोई परेशानी हो तो आप वहाँ से भी क्वेश्चन मिला सकते हैं। सेट बी रहा होगा शायद, कंफर्म हो लीजिएगा। वैसे पाँच नंबर क्वेश्चन है ये। तो पाँच नंबर क्वेश्चन में कह रहा है देखिए कि मान लीजिए x एक दो अंकीय संख्या है। मतलब ऐसा मत सोचिएगा कि भाई यूपीएससी का क्वेश्चन है तो आप क्यों देखें, बिल्कुल आपको फ़ायदा करेगा इसलिए मैं करवा रहा हूँ। और यही क्वेश्चन आज न कल SSC में भी पूछा जाएगा, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस कॉन्सेप्ट से कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको करवा रहा हूँ। तो पहला क्वेश्चन है कि मान लीजिए x एक दो अंकीय संख्या है और y एक अन्य दो अंकीय संख्या है। ठीक है, मतलब क्वेश्चन में क्या कर रहे हैं समझ रहे हैं, x जो है एक टू डिजिट्स नंबर है, मतलब ऐसा कुछ संख्या रहा होगा, ऐसा कुछ संख्या रहा होगा, और y के बारे में कह रहा है कि y भी एक अन्य दो अंकीय संख्या है। ओके, जिसे x के अंकों को विनिमय, अच्छा विनिमय तो समझते होंगे ना आप, इंटरचेंज, मतलब जो पहले डिजिट था वो बाद में चला गया और जो बाद में डिजिट था वो पहले आ गया करके बनाया गया। यदि x प्लस वाई महत्तम दो अंकीय संख्या है, अच्छा बच्चे महत्तम दो अंकीय संख्या क्या होती है? तो भाई दो अंकीय महत्तम मतलब सबसे बड़ी संख्या जो होगी वो क्या होगी, निन्यानवे। तो कह रहे हैं कि यदि x प्लस वाई मतलब दोनों को जोड़ने के बाद निन्यानवे आ रहा है तो x के संभाव्य मानों की संख्या क्या है, x के संभाव्य मानों की संख्या क्या है। जैसे आप समझिए कि अगर x एक होगा, x एक होगा तो y को कितना होना पड़ेगा, आठ, और फिर ये इंटरचेंज हो जाएगा तभी नहीं निन्यानवे बनेगा। मतलब निन्यानवे कब कब आ सकता है, जब दो डिजिट को इंटरचेंज कर रहे हैं। तो भाई अठारह इक्यासी आ सकता है, सत्ताईस बहत्तर आ सकता है, ओके ये भी देखिए निन्यानवे, और फिर आ सकता है छत्तीस तिरसठ आ सकता है, ये भी निन्यानवे, और फिर आ सकता है चौवन पैंतालीस आ सकता है, ये भी निन्यानवे, और कुछ आ सकता है नहीं, अब तो रिपीटेशन हो जाएगा। तो भाई x की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, तो x की वैल्यू हो सकती है एक, x की वैल्यू हो सकती है दो, x की वैल्यू हो सकती है तीन और x की वैल्यू हो सकती है पाँच। तो ये चार वैल्यू तो x की हो ही सकती है, लेकिन इसको इंटरचेंज किया जाए तब भी x की वैल्यू होगी। मतलब अगर x की वैल्यू एक है तो x की वैल्यू आठ भी तो हो सकती है दोस्त। तो कुल मिलाकर चार x की वैल्यू यूनिट डिजिट वाली हो सकती है और चार टेंस डिजिट वाली हो सकती है। तो क्वेश्चन में कह रहे हैं x के संभाव्य मानों की संख्या कितनी है, तो x के संभाव्य मानों की संख्या दोस्त कितनी है, आठ। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा लगा होगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। छह बालकों का वजन, ओके ये कह रहा है छह बालकों का वजन मतलब सिक्स बी, बालक को बी ही मान लेते हैं, ठीक है। सात बालिकाओं का वजन, ओके सेवन जी, ओके बराबर तीन पुरुषों का वजन, ओके थ्री एम, ओके बराबर चार महिलाओं का वजन बराबर चार डब्ल्यू। ठीक है बच्चे, कह रहा है यदि महिलाओं का औसत वजन तिरसठ के जी है, ओके महिलाओं का औसत वजन अगर तिरसठ के जी है तो चार महिलाओं का वजन कितना होगा, चार गुने तिरसठ, और ये कितने बालकों का वजन होगा, तो छह बालक के वजन के बराबर। तो छह बालक का वजन इतना है तो एक बालक का वजन क्या होगा, यही पूछा है आपसे, बालकों का औसत वजन बताइए। तो बालकों का औसत वजन क्या होगा, दो गुने तीन, दो गुने दो, तीन गुने इक्कीस, तो इक्कीस गुने दो कितना हो गया बच्चे, बयालीस के जी। अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। औसत से तो ऐसे भी आप लोग बेहतरीन क्वेश्चन करते आ रहे हैं सब दिन से। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन में पूछा गया था कि दो व्यक्ति पी और क्यू एक व्यवसाय प्रारंभ करते हैं, पी क्यू की तुलना में, ओके पी है और क्यू है, ये बिजनेस पार्टनर है, जैसे आपके क्राइम पार्टनर होते हैं ना दोस्त, वैसे ही पी और क्यू जो है ये बिजनेस पार्टनर है। पी क्यू की तुलना में चौदह हजार रुपये अधिक लगाता है। भाई मान लेते हैं ये एक्स लगाता है तो ये कितना लगाएगा, एक्स प्लस चौदह हजार लगाएगा। ओके किंतु P ने आठ महीने के लिए निवेश किया, ओके, Q ने दस महीने के लिए निवेश किया, मतलब इनके द्वारा निवेश किए गए समय का अनुपात जो होगा वो चार अनुपात पाँच होगा, ठीक है। यदि 2000 के कुल लाभ में P का हिस्सा, ओके, Q के हिस्से से 400 अधिक है, लाभ में 400 अधिक है 2000 के कुल लाभ में, अगर 2000 में से दोस्त 400 माइनस कर दें तो 800 800 होगा, मतलब इसका लाभांश जो है वो 800 है और इसका लाभांश जो है वो कितना है, 1200 है। 2000 में अगर P को 400 अधिक देना है तो आप ही सोचो क्या करोगे, 2000 में से 400 भाई पहले दे दिए P को और फिर जो बचा उसे आधा आधा बांट दिए, बराबर बराबर बांट दिए। तो P का इन्वेस्टमेंट अगर पूछे तो P का इन्वेस्टमेंट होगा चार इंटू एक्स प्लस चौदह हज़ार। तो गुना कर दें, इन दोनों का गुना कर दें, आप समझ जाएंगे ना, जगह कम है, आप मेरी भी मजबूरी समझ रहे होंगे। चार एक्स प्लस चौदह गुने चार छप्पन हज़ार, नहीं मतलब मैं तो आपका मजबूरी समझता ही हूँ, मेरा मन करता है कि नहीं पूरा पूरा लिख दें, लेकिन फिर, फिर मुझे लगता है कि अरे आप तो समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये P का इन्वेस्टमेंट बाय Q का इन्वेस्टमेंट। अच्छा, इनके लाभांश का रेशियो क्या होगा, तो यही छोटा कर देते हैं, तीन और दो, मतलब P का लाभ तीन और इसका लाभ दो, तो आठ एक्स प्लस एक बारह शून्य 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 बराबर पंद्रह एक्स, या सात एक्स बराबर एक बारह शून्य शून्य शून्य, तो एक्स बराबर एक्स बराबर कितना, तो सोलह, एक्स बराबर कितना बच्चे, तो एक छः शून्य शून्य शून्य, ओके। सात एक्स बराबर एक लाख बारह हज़ार, तो सिक्सटीन सेवन जा वन हंड्रेड ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी, सोलह हज़ार। अब x की वैल्यू सोलह हज़ार है बच्चे, तो पूछा क्या है, P द्वारा निवेश की गई पूंजी कितनी है, तो P द्वारा x प्लस चौदह हज़ार निवेश किया जाएगा। X सोलह हज़ार है और सोलह हज़ार में चौदह हज़ार जोड़ेंगे तो कितना आएगा दोस्त, तीस हज़ार आएगा। कितना आएगा, तीस हज़ार आएगा। आई बात समझ में? अरे बोलिए हाँ या ना। ओके, तो आगे बढ़े, है ना। लिखिए सोलह नंबर, सोलह नंबर देखिए बच्चे, आसान क्वेश्चन है ये भी। सोलह नंबर में कह रहा है P का वेतन Q के वेतन से बीस, ऐसा क्वेश्चन तो SSC में सदियों से पूछता आ रहा है। P का वेतन Q के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, ओके, जो R के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, ओके। कह रहा है P के वेतन से कितना प्रतिशत अधिक है R का वेतन, ओके। P का वेतन Q के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, मतलब P का वेतन Q के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, तो ये सौ है तो ये कितना है, अस्सी। और फिर कह रहा है जो मतलब Q के बारे में कि R के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, तो R के वेतन से बीस प्रतिशत कम, तो भाई R का वेतन अगर मतलब जो भी हो, आर का चार बाई पाँच जो है वो सौ है, तो आर कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। देखिए ठीक है, सब सेटिस्फाई कर रहा है। पी का वेतन क्यू के वेतन से बीस परसेंट कम है, बिल्कुल कम है भाई। फिर कह रहा है कि आर के वेतन से, जो आर के वेतन से बीस प्रतिशत कम है, मतलब क्यू जो है वो आर से बीस परसेंट कम है, तो बिल्कुल कम है। तो पी का वेतन, आर का वेतन पी के वेतन से कितना अधिक है, तो भाई अस्सी बीस सौ, बीस बीस चालीस पाँच पैंतालीस अधिक है। किससे अधिक है, अस्सी से अधिक है। कितना परसेंट अधिक है, तो बीस गुने चार और बीस गुने पाँच। ओके, तो पच्चीस पाँच दो बाईस चार छप्पन पॉइंट दो पाँच, ऐसा कुछ है आंसर में, बिल्कुल होगा भाई बी नंबर। तो ये क्वेश्चन तो आप ऐसे ही करते आ रहे हैं, तो क्वेश्चन को देख के मतलब परेशान नहीं होना है कि अरे यार यूपीएससी वाला क्वेश्चन क्यों करवा रहे हैं। करना ही है, घूम फिर के आपको करना ही है, कहीं ना कहीं मौक में आएगा ही, है ना। तो उससे अच्छा है आप मेरे साथ कर लें, आपको भी फीलिंग ऑसम होगा। एक संख्या को चार से गुना करने पर, अच्छा गुना करने के बदले गलती से चार से विभाजित किया गया, ये भी क्वेश्चन आपका किया हुआ है भाई। मान लेते हैं वो संख्या एक्स रही होगी तो संख्या कितनी आती, चार एक्स, चार से गुना करते चार एक्स, लेकिन चार से भाग कर दिए तो चार से अगर किसी भी संख्या को एक्स को अगर चार से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तो zero point two five x. Question में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई प्रतिशत अंतर कितना होगा आंसर में, तो तीन पॉइंट सात पाँच एक्स मतलब कम आ रहा है, किस पर, चार एक्स पर। कितना परसेंट कम हो गया, एक्स एक्स तो एक दूसरे को देखते ही खत्म हो गए, पॉइंट गया डबल जीरो, सौ सौ खत्म, चार गुने नौ छत्तीस, एक पाँच, चार गुने तीन बारह, तीन, चार गुने सात अट्ठाईस, दो शून्य, चार गुने पाँच बीस, तो ninety three point seven five. Okay, मतलब आंसर क्या होगा बच्चे, डी। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, प्यारा प्यारा क्यूट क्यूट क्वेश्चन है आपके सामने, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह नंबर। ये क्वेश्चन भी आप कर लेंगे आराम से, ऐसा क्वेश्चन आप किए हुए हैं परसेंटेज में, आपसे कई बार पूछा गया है ऐसा क्वेश्चन। क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई एक परीक्षा में अस्सी प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, ठीक है, एक परीक्षा में अस्सी प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, सत्तर प्रतिशत छात्र हिंदी में उत्तीर्ण हुए, पंद्रह प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए। भाई ये क्वेश्चन तो एकदम क्लास नोट्स का क्वेश्चन है। मैं ऐसे क्वेश्चन को साफ साफ बताता हूँ कि देखो ये बीच वाला जो होता है इसे हम चेंज नहीं करते हैं, ये पंद्रह परसेंट है तो पंद्रह ही रहेगा। अब मान लो कि ये अंग्रेजी है, तो अंग्रेजी में अस्सी प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए, तो अनुत्तीर्ण कितने हुए, तो बच्चे आराम से कह देते हैं कि सर अस्सी परसेंट किसी भी परीक्षा में उत्तीर्ण हो रहे हैं, मतलब बीस परसेंट अनुत्तीर्ण हो रहे हैं। कहीं सत्तर प्रतिशत छात्र हिंदी में उत्तीर्ण हो रहे हैं तो अनुत्तीर्ण कितने हो रहे हैं, तीस परसेंट। अगर आपसे पूछा जाए सिर्फ इंग्लिश में कितने उत्तीर्ण हैं, मतलब अनुत्तीर्ण हैं, तो बीस माइनस पंद्रह मतलब पाँच। सिर्फ हिंदी में कितने अनुत्तीर्ण हैं, तो तीस माइनस पंद्रह पंद्रह, और यहाँ कितने अनुत्तीर्ण हैं तो पंद्रह, तो पंद्रह पंद्रह तीस पाँच पैंतीस।
तो 35% जो है वो अनुत्तीर्ण है। लेकिन क्वेश्चन में कहा है कि कितने ऐसे छात्रों की प्रतिशतता कितनी है जो केवल एक विषय में, तो ये 15% तो दोनों विषय में अनुत्तीर्ण है ना, तो केवल एक विषय में 5% यहाँ अनुत्तीर्ण है और 15% यहाँ, तो 5 और 15 कितना हो गया दोस्त, 20। आई बात समझ में? चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन में कह रहा है कि एक पिता, ठीक है, अपने पुत्र से कह रहा है कि एन वर्ष पहले मेरी आयु तुम्हारी वर्तमान आयु के बराबर थी, ठीक है, मेरी वर्तमान आयु तुम्हारे एन वर्ष पहले की आयु की चार गुनी है। यदि पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का योगफल 130 वर्ष है तो उनकी आयु में कितना अंतर है? आराम से बना लेंगे आप, नहीं बना लेंगे? देखिए एक तो ये दे रखा है कि x प्लस वाई बराबर 130, मतलब इक्वेशन से तो आप बना ही लेंगे, कहिए कैसे? तो भाई अगर पिता की उम्र मान लेंगे x, पिता की उम्र मान लेंगे x, तो पुत्र की उम्र कितनी मान लेंगे y, और जो जो कंडीशन का है दोनों कंडीशन रख लेंगे और क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। मतलब x माइनस वाई का रिलेशन आ जाएगा, x प्लस वाई दे रखा है तो x और y की वैल्यू आ जाएगी। लेकिन हिट एंड ट्रायल भी कर सकते हैं। x प्लस वाई अगर 130 दिए रखा है, पूछा है आपसे x माइनस वाई क्या होगा, तो x माइनस वाई तो भाई इसी चार में से कुछ होगा ना, तो ऐसा कुछ उठाते हैं कि कम से कम यूनिट डिजिट जीरो जीरो है, है कि नहीं? तो x माइनस वाई रख देते हैं तीस। आप कहेंगे क्यों रखे तीस? भाई मन किया, तुम्हारा भी मन करता है रख लो, तुम्हारा मन नहीं करता है तुम कुछ और रख लो, गलती होगा फिर तुम यहाँ पे आओगे, है कि नहीं? हो सकता है मेरा ही गलत हो जाए आगे चल के, लेकिन हिट एंड ट्रायल तो यही होता है ना, जो आपको मतलब जिस पर आपका दिल आए उस ऑप्शन को उठा लीजिए। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? पचास। अगर x की वैल्यू पचास है तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तो भाई y की वैल्यू जो है, एक सेकेंड, एक सौ, x प्लस वाई एक सौ तीस है, x माइनस वाई बराबर कितना है? तीस है बस। ओके, माइनस किए, माइनस किए, अरे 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 तो मुझे लगा कुछ ना कुछ तो मैं गड़बड़ कर दिया हूँ बातचीत करने के दरमियान। हाँ, माइनस करना है, माइनस करेंगे तो एक्स एक्स गया, टू वाई बराबर कितना? सौ, तो वाई बराबर कितना? पचास, और वाई बराबर पचास तो एक्स बराबर कितना? अस्सी। तो क्वेश्चन में क्या कर रहा है, दोनों की उम्र का योग एक सौ तीस, अस्सी पचास एक सौ तीस, ये तो ऐसे भी सेटिस्फाई करना है दोनों इक्वेशन को, अस्सी माइनस पचास तीस। मेन बात है कि इसको सेटिस्फाई कर दे। तो एक पिता कह रहा है कि एन वर्ष पहले मेरी आयु तुम्हारे वर्तमान आयु के बराबर थी। अच्छा, पिता की उम्र अगर अस्सी वर्ष है और पुत्र की उम्र की आयु के बराबर कितनी होगी? तीस, मतलब एन बराबर कितनी होनी चाहिए? तीस। मतलब पिता कह रहे हैं कि तीस वर्ष पहले मेरी आयु तुम्हारी वर्तमान आयु के बराबर थी, मेरी वर्तमान आयु तुम्हारे एन वर्ष पहले की आयु की चार गुनी है। तो भाई पचास माइनस तीस कितना? बीस, बीस का चार गुना अस्सी, सब ओके ओके है, मतलब जो माने थे वही सही है, ठीक है। तो आप हिट एंड ट्रायल से भी कर सकते हैं और इक्वेशन मान के तो आप कर ही सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए।
ये क्वेश्चन देखिए 37 नंबर, ऐसा क्वेश्चन भी आप किए होंगे। ये सब आसान क्वेश्चन है लेकिन सीखने लायक क्वेश्चन है। अगर आप नहीं किए हैं तो शायद घबरा भी सकते हैं कभी किसी क्वेश्चन में। एक निश्चित संख्या में व्यक्ति एक कार्य को छः के दिनों में पूरा कर सकते हैं। मान लीजिए एक्स आदमी थे, एक्स आदमी काम छः के दिन में पूरा कर सकते हैं, जहां के एक धन पूर्णांक संख्या है। व्यक्तियों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए? भाई x प्लस एम की वृद्धि की जाए। ओके, कि काम कितने दिन में पूरा हो? पाँच के में। के गया, के गया, के के गया, है ना, तो छः एक्स बराबर पाँच एक्स प्लस पाँच एम या एक्स बराबर पाँच एम। ओके, तो ऐसा है कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि बताइए कि कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए। तो पहले कितने थे? एक्स लोग थे। ओके, एक्स लोग थे। अब कितने वृद्धि किए गए? तो भाई अब पाँच एक्स प्लस एम की वृद्धि की गई, एक्स प्लस एम की वृद्धि की गई तो पाँच एक्स प्लस पाँच एम हुआ, ये छः एक्स बराबर पाँच एक्स प्लस पाँच एम या एक्स बराबर कितना? पाँच एम। मतलब पहले कितने लोग थे? पाँच एम थे। ओके, अब कितने लोग हैं? अब छः एम है। भाई एक्स बराबर पाँच एम रखिए तो पाँच एम प्लस एम मतलब छः एम है। तो वृद्धि कितने की हुई? एम की। किस पर वृद्धि हुई? पाँच एम की। कितना परसेंट वृद्धि हुई? तो बीस परसेंट। तो आंसर क्या होगा दोस्त? बीस परसेंट। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका है कि कुछ ना करें आप, ऐसा करें कि मान लीजिए स्टार्टिंग में दस आदमी काम पर थे और के बराबर वन, के तो कांस्टेंट है ना। अच्छा ये येलो दिखेगा या नहीं दिखेगा इस पर? चलो यार रिस्क क्यों ही लेना, कुछ और ही कर लेते हैं। नहीं दिखेगा तो फर्जी का आप कमेंट करोगे, अरे सर पेन तो चेंज कर लो, फिर मैं क्या करूँगा बताओ। दस आदमी काम पर थे, के बराबर वन मान लेते हैं, तो दस गुने छः साठ काम। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई अब भी तो के वन ही होगा। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि पाँच दिन में काम खत्म हो जानी चाहिए, तो एम रख लेते हैं इधर, तो एम बराबर कितना हो गया? बारह। भाई पहले दस आदमी काम पर थे, अब बारह आदमी, वृद्धि कितने की? दो की। किस पर वृद्धि? दस पर। तो कितने परसेंट की वृद्धि? बीस परसेंट की। तो कहीं से भी आप कीजिए, मुझे लग रहा है ये सेकंड वाला मेथड आपको ज़्यादा आसान लगा होगा, है ना। चलो ठीक है, जो आसान लगे उसी से कर लो। ये क्वेश्चन कीजिए थर्टी एट नंबर, मतलब क्वेश्चन का सेट का नंबर है ये, मतलब मैंने अलग से कुछ नंबरिंग नहीं की है। क्वेश्चन का जो भी ग्रुप रहा होगा, शायद बी ग्रुप था ये, तो बी ग्रुप का ये क्वेश्चन नंबर है थर्टी एट। क्वेश्चन में कह रहा है एक्स वाई जेड एक कार्य को एक एक्स वाई जेड एक कार्य को व्यक्तिगत रूप से छः घंटा, आठ घंटा, ओके, और आठ घंटे में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो अपना काम क्या, पहला दिए गए टाइमिंग का एलसीएम ले लेना, तो छः आठ आठ का एलसीएम चौबीस, छः गुने चार, आठ गुने तीन, आठ गुने तीन। क्वेश्चन में कह रहे हैं यद्यपि एक ही समय पर प्रत्येक घंटे में केवल एक ही व्यक्ति काम कर सकता है और कोई भी व्यक्ति लगातार दो घंटे काम नहीं कर सकता है, ठीक है। सभी को कार्य पूरा करने में लगाया जाता है, इस कार्य को पूरा करने में उन्हें न्यूनतम कितना समय लगेगा। ऐसा है ना कि x आएगा और एक दिन कितना काम करेगा, अच्छा एक घंटा है तो वही घंटा करो ना, है ना। X एक घंटे में कितना काम करेगा, चार, ठीक है दोस्त। चलो अगली बारी किसकी आएगी, y की, और y आएगा और y एक घंटा में कितना काम करेगा, तीन। कई बच्चे सोच लेते हैं अगली बारी z की आनी चाहिए, लेकिन दोस्त ऐसा नहीं है, उन्हें न्यूनतम कितना समय में काम करना चाहिए। तो न्यूनतम वाली बात क्या है कि लगातार दो घंटा हम साथ काम नहीं कराएंगे, नहीं समझे। जैसे <laughs> क्वेश्चन में कह रहा है कि कोई भी व्यक्ति लगातार दो घंटे काम नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ठीक है, x के बाद y आ गया, अब फिर हम z को लाएं ना लाएं क्या फर्क पड़ता है, फिर तो x को ला ही सकते हैं ना, मजबूरियां तो यही खत्म हो गई। X लगातार दो बार नहीं आएगा, x x नहीं काम करना चाहिए, x तो बाकी y के साथ भी है, x z के साथ भी है ना। तो x एक घंटा चार काम किया, अगला एक घंटा y काम करेगा और तीन काम करेगा। चूंकि y और z की इफिशियंसी बराबर है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है z से काम करवाने का। अब काम उससे करवाएंगे जिसकी इफिशियंसी ज़्यादा है, मतलब फिर से x आएगा। ओके, तो यही शिफ्ट चलेगा। तो दो घंटा में काम कितना हुआ, सात काम है कितने, तो काम है चौबीस, तो सात को तीन से गुना कर दीजिए, तो दो को भी तीन से गुना कर दीजिए, मतलब छः घंटा में काम कितने होंगे, इक्कीस। अगली बारी किसकी आएगी, x की। x की इफिशियंसी क्या है, चार, इक्कीस काम हो गया है तो काम बचे कितने भाई, तीन। कोई भी आदमी अगर चार काम एक घंटे में करता है तो तीन काम कितने देर में करेगा, तो पैंतालीस मिनट में, तो छः घंटा पैंतालीस मिनट। ओके बच्चे, छः घंटा पैंतालीस मिनट, तो यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके, बढ़िया क्वेश्चन था ये। और थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन लीजिए, आपका पसंदीदा क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से नंबर ऑफ ज़ीरो करके, है ना। क्वेश्चन में कह रहा है कि गुणनफल एक स्क्वायर दो पे पावर चार गुने तीन पावर छः गुने चार पावर आठ गुने पच्चीस पावर पचास से प्राप्त पूर्णांक के अंत में कितने क्रमागत शून्य है, नंबर ऑफ जीरो पूछ रहा है आपसे। दोस्त आपको पता होगा एक नंबर ऑफ जीरो का प्रोडक्शन जो होता है वो एक दो और एक पाँच के होने से होता है।
पता है ये चीज़? ओके, तो ऐसा है ना कि इसमें पूछ रहा है कि भाई दो, कहीं भी अगर नंबर ऑफ जीरो हमें फाइंड करना हो तो हम ये काउंट करते हैं कि दो कितनी बार आ रहा है और पाँच कितनी बार आ रहा है, और जो कम हो उसकी संख्या काउंट कर लेते हैं और बता देते हैं कि भाई इतना ज़ीरो है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दो ज़्यादा बार आएगा, ये बात तो कंफर्म है ना। अरे हर दूसरा नंबर पे दो आएगा, लेकिन पाँच हर एक, हर एक पांचवें नंबर पे आएगा। तो नंबर किसका कम होगा? पाँच का, मतलब पाँच कम बार आएगा। शायद मेरी बातों को आप समझ रहे होंगे। ओके, तो पाँच पहली बार जब आएगा कहाँ आएगा? तो भाई एक दो तीन क्रमागत संख्या है तो पाँच आएगा एक बार यहाँ। दूसरी बार पाँच कितना आएगा? यहाँ आएगा। तीसरी बार पाँच कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। चौथी बार पाँच कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। और लास्ट बार पाँच कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। तो यहाँ पर तो पाँच पावर दस है, यहाँ पर दो गुने पाँच पावर बीस है, मतलब पाँच बीस बार आया। यहाँ तीन गुने पाँच पावर तीस है, मतलब यहाँ पाँच तीस बार आएगा, यहाँ पाँच चालीस बार आएगा। और आखिरी में पच्चीस है, तो आखिरी में अगर पच्चीस है तो वहाँ पाँच को दो बार काउंट करना है, मतलब वहाँ पर पाँच जो है सीधे डबल हो जाएगा, है ना। तो वहाँ पर पाँच डबल हो जाएगा, मतलब इसको लिख सकते हैं पाँच पावर सौ। तो टोटल नंबर ऑफ फाइव कितने होंगे? चालीस तीस सत्तर बीस नब्बे दस सौ एक सौ एक सौ दो सौ। तो अगर दो सौ पाँच आ रहे हैं दोस्त, दो सौ पाँच आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ ना कि नंबर ऑफ ज़ीरो क्या होगा? नंबर ऑफ ज़ीरो क्या होगा भाई? तो नंबर ऑफ ज़ीरो जो है वो दो सौ होगा। आई बात समझ में? अरे बोलिए हाँ या ना, कुछ कमेंट करते रहिए, शेयर वेयर करते रहिए दबा के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए। एक व्यक्ति ने 1 जनवरी 2023 को एक रुपए की बचत की, 2 जनवरी 2023 को उसने पूर्ववर्ती दिन की तुलना में दो रुपए अधिक की बचत की, मतलब पहला दिन एक रुपए, ठीक है, 1 जनवरी को। दूसरा दिन कितना जमा किया तो दो रुपया अधिक तीन, अगले दिन पाँच, अगले दिन सात, अगले दिन नौ, अगले दिन ग्यारह, अगले दिन तेरह, ऐसे ही करके। तो कह रहा है कि यह क्रम आगे भी जारी रहता है कि इस तारीख के अंत में उसकी कुल बचत एक पूर्ण वर्ग होने के साथ साथ एक पूर्ण घन भी थी। ओके, समझ रहे हैं, मतलब स्क्वायर भी हो क्यूब भी हो। तो तीन एक चार, पाँच चार नौ, स्क्वायर है लेकिन क्यूब नहीं, नौ सात सोलह, स्क्वायर है लेकिन क्यूब नहीं, सोलह नौ पच्चीस, स्क्वायर है लेकिन क्यूब नहीं, पच्चीस ग्यारह छत्तीस, स्क्वायर है लेकिन क्यूब नहीं, छत्तीस तेरह उनचास, स्क्वायर है लेकिन क्यूब नहीं, और उनचास पंद्रह, उनचास पंद्रह चौंसठ, स्क्वायर भी है क्यूब भी है। ये एक जनवरी की बात है, ये दो जनवरी, तीन जनवरी, चार जनवरी, पाँच जनवरी, छः जनवरी, सात जनवरी, आठ जनवरी। तो कुल मिलाकर किस दिन ऐसा होगा? तो भाई आठ जनवरी 2023 को उसके पास बचत इतनी होगी कि वो स्क्वायर भी होगा और क्यूब भी होगा। 64 नंबर क्वेश्चन देखिए, ये भी एकदम आपके टाइप का क्वेश्चन था, है ना।
मतलब बत्तीस पे पावर पाँच प्लस दो पावर सत्ताईस किससे भाज्य है? सिंपल सी बात है दोस्त, यहाँ बत्तीस पे पावर पाँच है तो इसको क्या लिख सकते हैं? तो दो पे पावर पाँच पे पावर पाँच मतलब दो पे पावर पच्चीस लिख सकते हैं। तो दो पे पावर पच्चीस प्लस दो पे पावर सत्ताईस किससे भाज्य है? तो दो पे पावर अगर पच्चीस है, दो पे पावर अगर पच्चीस है तो हम क्या कहेंगे आपको कि सबसे पहले पावर में चार से भाग कर लीजिए। तो चार गुने छः चौबीस, तो बचा कितना? एक, मतलब इसका यूनिट डिजिट कितना होगा? दो पे पावर एक, मतलब इसका यूनिट डिजिट हुआ दो। दूसरा है दो पे पावर सत्ताईस, तो सत्ताईस में अगर चार से भाग देंगे तो क्या बचेगा रिमाइंडर? तीन, तो दो पे पावर तीन, दो पे पावर तीन मतलब कितना हुआ? आठ, तो कितना हुआ? आठ प्लस दो दस। अगर दस आ रहा है यूनिट डिजिट में, मतलब यूनिट डिजिट जीरो होगा, और अगर किसी भी संख्या का दोस्त यूनिट डिजिट जीरो है तो वो संख्या दस से निश्चित रूप से विभाजित होगी। ओके, चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन में क्या रहा है कि एक व्यक्ति तीन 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 शून्य में तीन वस्तु पी क्यू आर खरीदता है। व्यक्ति स्मार्ट होगा, है ना, पी क्यू आर खरीद लिया। पी की कीमत आर से 25% अधिक है और आर की कीमत क्यू से 20% अधिक है। क्यू 100 है, ओके मान लेते हैं क्योंकि भाई क्यू से ही बात खत्म हो रही है, तो क्यू 100 है तो आर कितना है? 120 है। क्यू से 20% अधिक, आर की कीमत क्यू से 20% अधिक है, ठीक है। और फिर क्या रहा है, पी की कीमत आर से मतलब 120 से भी 25% अधिक, मतलब कितना? 150। तो 15 10 25, 25 10 35 और दो सैंतीस, मतलब 370 यूनिट जब खर्च होगा तब उसका रुपए कितना दे रखा है? तीन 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 शून्य, ये गया ये गया, तो एक यूनिट की वैल्यू सैंतीस गुणे तीन एक सौ ग्यारह और एक सौ ग्यारह गुणे तीन, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई दोस्त? नौ। तो क्वेश्चन में क्या रहा है, पी की वैल्यू एक सौ पचास, एक सौ पचास गुणे नौ, पंद्रह गुणे नौ, एक सौ पैंतीस, मतलब आंसर कितना होगा? तेरह सौ पचास। आई बात समझ में? चलिए ठीक है दोस्त, आसान आसान क्वेश्चन है, मतलब मुझे तो एकदम विश्वास रहता है कि SSC वाला कोई भी बच्चा अगर थोड़ा भी ढंग से SSC का तैयारी किया है और वो भी सी सेट के एग्जाम में बैठे, तो देखिए सी सेट क्वालिफाई तो कर जाएगा, ये बात निश्चित रूप से है। क्योंकि सत्रह अठारह मैथ्स में ऐसे क्वेश्चन थे जो कि वो आसानी से बना सकता था, कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन बना लेगा, है ना, तो आराम से कट ऑफ क्रॉस कर सकता है। हम ये नहीं कहेंगे कि नहीं नहीं बहुत आसान क्वेश्चन होता है, हलवा होता है। भाई जो लोग नहीं तैयारी की SSC की उनके लिए तो थोड़ा टफ है ही, लेकिन जो लोग SSC के लिए तैयारी किए हुए हैं वो मतलब आसान कर सकते हैं पेपर को। यही दो अंकीय संख्या ए बी और सी डी का योगफल तीन अंकीय संख्या एक सी ई है। ए बी सी डी का योग कितना है? एक सी ई है, ठीक है। जहां अक्षर A B C D E भिन्न भिन्न संख्याएं हैं, ठीक है। तो ए का मान क्या है? ए का मान तो भाई कई सारा हो सकता है, और आपने सुना होगा जो सबका हो वास्तव में किसी का नहीं होता है, है ना। अरे भाई एक ही मान मान लिए एक होगा, ठीक है, एक तो होगा ही नहीं।
और ए प्लस सी जो है ये कितना आना चाहिए, बी प्लस डी बराबर ई होना चाहिए, ए प्लस सी बराबर एक सी, सॉरी एक भी अगर मान लेते हैं तो एक होगा, तो ऐसा थोड़ी ना है कि दो नहीं हो सकता है, कुछ ना कुछ इन्हें तो और बताना चाहिए था क्वेश्चन में, है कि नहीं। एक बार बता देना चाहिए था कि नहीं भाई ये जो है इससे बड़ा नहीं होगा, इसका मान ये है, ऐसा कुछ भी तो हम लोग सोचते, लेकिन ये भी बताने में इन्हें समस्या हो रही है, तो मान लेंगे कि भाई ए बहुतों का है इसलिए ए किसी का नहीं है, और पर्याप्त आंकड़ों के कारण निर्धारित नहीं किया जा सकता है। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन जल्दी से देख लेते हैं। ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूछा जा सकता है, बढ़िया क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन को कीजिए, तुरंत तुरंत फटाफट फटाफट कीजिए इस क्वेश्चन को। जैसे कह रहा है चार संतरे छः आम और आठ सेब की कुल कीमत, एक संतरा दो आम। ओके, ये चार संतरे, संतरे को ऐसे लिखते हैं, ठीक है, छः आम, आम को मैंगो लिख लेते हैं। अब कहिएगा चार ऑरेंज क्यों नहीं लिखे, तो भाई ऑरेंज लिखेंगे तो कन्फ्यूजन हो जाएगा ना, चार है या चालीस है। प्लस आठ सेब एप्पल लिख लेते हैं। ओके, की कुल कीमत एक संतरा, एक संतरा, ओके, दो आम, दो मैंगो, और फिर पाँच एप्पल, पाँच एप्पल, ओके, की कुल कीमत की दोगुनी है। ओके, मतलब इसे डबल कर दे तो ये दोनों बराबर लिखा जा सकता है। ओके, ठीक है, तो ये four S plus six M plus eight A बराबर two S plus four M plus ten A, कुछ कैंसिल हो सकता है, देखिए नहीं हो सकता है, ठीक है। Four S minus two S कितना हो गया, two S, okay, six M minus four M कितना हो गया, टू एम, और ten A minus eight A कितना हो गया, टू ए, तो टू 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 कैंसिल हो जाएगा। तो एक सेब एक मैंगो का दाम जो होगा, एक सेब एक मैंगो का दाम जो होगा वो एक एप्पल के बराबर होगा, ठीक है। ओके, क्वेश्चन में कह रहा है कि एक संतरा, अच्छा दूसरा स्टेटमेंट ज़्यादा पहले मतलब कैची है, एक संतरा एक आम की कुल कीमत एक सेब की कीमत के बराबर है, एकदम ये तो ध्रुव सत्य है, है ना। फिर कह रहा है तीन संतरे पाँच एम, ओके सॉरी, <laughs> तीन संतरा पाँच आम और नौ सेबों की कुल कीमत चार संतरे छः आम और आठ सेबों की कुल कीमत के बराबर है। अच्छा तीन संतरा पाँच आम, कुछ नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ओके। अच्छा एक और बात बताइए कि नौ सेब, नौ सेब, ओके, तीन संतरा पाँच आम और नौ सेबों की कुल कीमत, ठीक है, छः आम, चार संतरे, छः आम। अच्छा, चार संतरे और छः आम को तो चेंज कर सकते हैं, चार संतरे और छः आम मतलब दो कॉमन ले ले तो दो प्लस तीन हो जाएगा। ओके, हम्म, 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 हम्म। या आठ सेब को ही क्या कैंसिल कर दें, आठ सेब को लिख दें आठ संतरा आठ आम, तो आठ संतरा आठ आम होगा तो क्या हो जाएगा, आठ सेब, आठ सेब को क्या लिख सकते हैं, आठ इंटू एस प्लस एम लिख सकते हैं ना, तो आठ सेब और आठ आम हो गया, तो आठ सेब और आठ आम हो गया, और यहाँ कितना है, छः आम है और चार संतरे हैं। अच्छा, एस फॉर संतरा है ना, तो चार और आठ कितना हो गया, बारह संतरा। ओके, छः आम और आठ आम कितना हो गया, चौदह आम, तो बारह संतरा और चौदह आम इधर हो गया। ओके, और इधर अगर करें तो तीन संतरा पाँच आम, तीन संतरा पाँच आम, तो, तो, तो नौ सेब, नौ सेब को अगर कैंसिल करें तो ये हो जाएगा nine into S plus M, तो नौ संतरा, नौ संतरा और तीन संतरा, ये कितना हो गया, बारह संतरा, और नौ आम प्लस पाँच आम, ये कितना हो गया, चौदह आम। तो भाई ये भी बारह संतरा चौदह आम, ये भी बारह संतरा चौदह आम, कह रहा है कि कुल कीमत के बराबर है, बराबर तो है ही है, ऐसा ही कहेंगे ना अपने यहाँ, तो इसका मतलब आंसर क्या हो गया, सी। अरे सेकंड स्टेटमेंट तो एक लाइन में आपको मतलब क्लियर हो रहा है कि भाई ये तो साफ साफ आ रहा है। अब पहले वाले में क्या करना है कि नौ सेब को एलिमिनेट कर लीजिए आम और संतरा से, और फिर आठ सेब को एलिमिनेट कर लीजिए आम और संतरा से, तो ये दोनों वैल्यू जो है वो क्या होगी, बराबर होगी। ये बराबर होगी, इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी सही है और स्टेटमेंट एक और दो दोनों सही है, तो आंसर दोनों हो जाएगा, बोथ हो जाएगा, बोथ ही लिखे है ना। हाँ, तो यही पंद्रह क्वेश्चन थे यूपीएससी के पूछे हुए, जो मुझे लगता है SSC वालों को देखना चाहिए। बाकी बच्चे मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, और आज शाम संभवतः छः बजे हम लोग लाइव रहेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, टाटा बाय।